हेलो फ्रेंड्स वेलकम तो यार यूट्यूब चैनल इंग्लिश फैमिली 87 सो इस वीडियो दे विच्च आपा गल कर देयां बीए समेस्टर फिफ्थ बीए समेस्टर फिफ्थ दा अपा प्ले एड़ा उस दी समरी एड़ियो पढ़ चुके पंजाबी दे विच आल माई संज तुसी चैनल दी प्ले लिस्ट दे विच जाके देख सकते हो और इस दे अपन लांग कॉस्चन ने जड़े ओभी आपकी ते ने 12 तो 13 जड़े अपन लांग कॉस्चन कर चुके हैं तुसी ओभी चैनल दी प्ले लिस्ट दे विच जाके लांग कॉस्चन ने जड़े हो दा कि गायड दे विच असी तक देते हुए ने सी तो पिचासी अपा कोशिश करांगे कि या तो सथ जड़े important ने सिर्फ हो ही किते जान जो अपनू पेपरा दे विच आउं दी पूरी संबाब में सो देखो हर एक वीडियो दे विच आपा छे तं सते यडे conversation ने शॉर्ट estab whenever करांगे तो देखो इस वीडियो नूँ शुरू कर दिया इस वीडियो दे विच आपा फस्ट छे ने यडि अपन शॉर्ट क्वेस्चन करांगे सो फस्ट देखो स्टार्ट कर दिया हो ओल्ड इस जॉय केलर केड़ा जॉय केलर है हो मतलब उसनी उम्राइड़ी हो किन्नी सी हाउ डाज ही लुक त्यों देखने विच के हो जासी गा सो गाइड़ दे विच बिल्लुकुली है शौड करे होई ने अपनू तिन नंबरां दे अ जोड़ा बहुत ज्यादा लंबा भी नी सिर्फ जिन्ना का पनूं कमफरेबल लग दे तो देखो इस दा अंसर स्टार्ट कर दिया जॉय केलर इस दा मेन क्रेक्टर आफ द प्ले अलमाई संज रिटन भाई अर्थर मिलर अर्थर मिलर द्वारा जड़ा लिख अगया प्लेय है ऑलमाई संज ओस दा एक मेन करेक्टर है जॉय केलर हीज़ अबाउट सिक्स्टी इयर्स ओर्ड लग पाग सथ साल जड़ी है उस दी उम्रे जॉय केलर दी मतलब पारी पर कमें जड़ा सरीर उस दा एंड अस्ट्रॉंग माइंड ते उस दा एड़ा माइंड है वो बहुत ज़्यादा स्ट्रॉंग है मतलब बहुत चलाकी दिना सोच दा हो उस दी का अपनी फैक्टरी जड़े की जहाँ जान दे पार्ट बनाँ दियागी He is a very clever kind of person मतलब बहुत ज़्यादा चलाक है ज़्यादा ऑपर सने चलाक किसमांदा इंसान है गो ज़ाएक एलर लोकस लाइक अ very mature person देखन देवें ज़्याएक जयादा ज़्यादा मच्श पर सन लगदा है के बहुत ज़्यादा स्यान है but he has a selfish mind पर उसदा माइड दमाख है ओ बहुत जादा की है selfish है गा so second question देखो who is Frank Lubay यह दा Frank Lubay है ओ काउन है what is his role in the play एस play दे विच उसदा की role है Frank Lubay दा start कर दें सदा answer Frank Lubay is the well-known character of the play All My Sons by Arthur Miller Arthur Miller दौरा दा लिखे गया है play है ओ सदा एक well-known character है Frank Lubay मतलो काफी नाम है सदा हो दा इस play दे विच he is a neighbor of keller family keller family दा हो मतलब gawandy है he is very friendly but gets irritated quickly ओ बहुत जादा friendly है दोस्ता ना मतलब उसदा सवाय है जे दा दोस्ती बदिया रख दा हो लोक कानाड़ पर एक गल जड़ी हो रहा है उस दे विच्च ओ बहुत जादा जल्दी बहुत जल्दी irritate हो जन्दा हो जे कर कोई गल बात हो उन्हों इस तरह दी कही जावे तो बहुत जल्दी इरिटेट भी हो जन्दा है गा फ्रेंक लूबे मतलब इस प्ले दे विच्च उसदा सपैसल रोल है और उसदा नाम बहुत हो जन्दा है प्ले दे विच्च उसनों अस्ट्रोलोजी दी भी थोड़ी बहुत मतलब नॉलज है गी है आस्ट्रोलोजी जो मतलब पे विच्च उसदा ले री ओस दे बारे कुछ पर विखवानी करे प्रेडिक्ट प्रेडिक्ट होंदा है प्रेक विखवानी करना if he is alive or dead के उस दे बारे पर भी खवानी करे लेरी दे बारे क्यों जोंद है या मर गया and Frank tells Kate that Larry will definitely be back ता जिड़ा एस उपर Frank है ओ कहेंदा है केट नू के लेरी है ओ बिल्लकुल के ना एकने के दिन बाप से जरूर आवेगा मतलब उस दे मताब के लेरी नहीं मरिया he is alive ओ कहेंदा जोंद है केट के लेरी नू पर भी खवानी कर दा है Frank लोबे के लिड़ा लेरी हो नहीं मरिया बाप सावेगा तो इसी का सेकंड क्वेश्चिन थर्ड देखो फिर भी जिदा नाम है मतलब उस दे नाम ने जिम बैल इस दे नाम ने मतलब चंगी पकड़ बनाके रखी हुई है प्लेयरे विचे उस दा नाम है जड़ा आउंद हैगा हलाकि बला जादा इंपोर्टेंट करेक्टर नहीं हैगा है और हो मिडल एजड मैन आफ अबाउट फोटी हो मिडल एजड मैन है का लगबा के चारी के साल दे उस दी उमर है ही इज डॉक्टर हो एक डॉक्टर है ही जड़ नेवर ओफ जॉय केलर जॉय केलर दा हो गवांडी है ही है बाउट स्टीव डीवर प्रिवियस हाउस मतलब और उसने स्टीव डीवर केलर दा यड़ प्राना कर सीगा पहला मतलब जय केलर दे गवांडी सीगा लख अंडी और ध blessings शीट यर वूरी यड़ अपनका कर बेच के बार चली गए सीगे ता ओ यड़ा का रहा है ओहो एस ने खरीद लिया सी जिम बैल इसने इसलिए उस दा गवांडी सी गा देखो ही हैस बाउट स्टीव डीवर दा प्रानाकार उसने खरीद दिया सी He is fully confident that Joy Kayla is guilty of sending the damaged slender मतलब वो उसनों पूरा बिशवास सी गा उसनों पता सी गा जिम बैल इसनों के जोई केलर है defective slender पे जंदे बिच उस दा पूरा हत थेगा but he remains silent पर हो silent रहा उसने कुछ नहीं कहा हलाकि उसनों ए चीज दा पूरा बिशवास थी गा कहना भी Joy Kayla ने ही गलती करी यह है पर फिर भी कहना उसने एन अते जोर्ज दे दमाग दे विच कोई इस तरह जहर नहीं उगलिया की दे खिलाफ केलर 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 दे खिलाफ केलर ऐस सब्सक्राइब थें केलर दे खिलाफ तो इसी का second who is Jim Bells जिम बैलस दे बारे अपा इनना कदस सब्सक्राइब नेक्स्ट कोईशन देखो अपना फोर्थ हूँ डज फ्रैंक से अबाउट लेरी जगाते वट आउगा इस तरह हूँ कोईशन है रॉंग लिखा गया वट डज फ्रैंक से मतलब फ्रैंक ने की किया अबाउट लेरी जगाते हूरोसकोपी हूरोसकोपी हूं दे कुंडली जिस तरह के अब कुंडली बगारा बनाओने ना अपनी ओ मतलब केंदा लेरी दी कुंडली दे बारे फ्रैंक ने की किया जा फिर इस तरह हो सगता है हाओ डाज हिस उपीनियन अफेक्ट केट अते केट के लडर दे उपर इस चीज दा की प्रबाप प्या मतलब के एक कोई कोई कुश्चन है है सब तो पहला के जड़ा फ्रैंक है उसने लेरी दी कुंडली दे बारे की किया मतलब लेरी बारे की दसे उसने केट नू अते उस बात जड़े उस दे उपीनियन ने उसने कुंडली बारे दस्या लेरी दी बारे उस चीज दा केट के लडर उत्ते की प्रबाप पया स्टार्ट कर दिया फ्रैंक जड़े उपीनियन हैड़े एक ग्रेट इफेक्ट on Kate's mind मतलब केट केल दर दे माइंड दे उपर बहुत ज़्यादा परवा आप पाया फ्रैंक दे उपीनियन ने जड़े उसने अपने उपीनियन दे वेन लेरी वाज रिपोर्टर्ड मिसिंग उसने मौत दा पूरी खबर नहीं मिली सी सिर्फ एनना आया सीगा के लेरी जड़ा हो गवाज गया नहीं मिल रहा फ्रैंक सेज देट 25 ओफ नवंबर वाज मोस्ट फेवरेवल डे फार लेरी कहनदा जड़ा 25 नवंबर है फ्रैंक कहनदा के ओ यड़ा देन है ओ लेरी दे वास्ते बहुत ज़ादा फेवरेवल है मतलब लेरी दे पक्ख दे विच ए according to his horoscope उस दी कुंडली दे मताबक कहनदा मैं कहनदा उस दी कुंडली देखी है उस दी कुंडली दे मताबक ए देनों से दे ले बहुत शुवे लेरी दे ले So, he could not have died on that day ता कहना एस दिन दे विच कहना लेरी येड़ा नहीं मर सकदा उस दे मताबक लेरी नों मिसिंग कोष्ट किता गया कई लोग कह रहे ने के लेरी मर गया पर उस दी कुंडली दे मताबक ए लेरी ये उस देन नहीं मर सकदा Frank's opinion gives strength to Kate's belief that Larry is still alive ता एस opinion ने मतलब Frank दे एस opinion ने केट केल्दर नों एक बहुत strength दिती कास दे लिए के उस देड़ा belief सीगा केट केल्दर दा के लेरी येड़ा हो जोंद है लेरी नहीं मरिया ता जो दो Frank ने भी एप विखमानी की ती उस दी कुंडली नों लेके ता केट दा इड़ी strength हो और जादा बाद की तो देखो नेक्स्ट कॉस्चन देखो वाई डाज क्रिस फील डैट केट विल ओपोज हिज मैरी ज प्लान किएड़ा chriss है ओ जेहा क्यों फील कर तो क्रिस कर रहा जो हाना जेड़ा chriss है जेहा क्यों फील कर दा है के जी केट यह मतलब और असद ती marriage दे प्लान दे लई और खिलाफ होगी और उसदे marriage दे जैड़ा उसने plan बनाया chriss ने यदी Kate के लरा है उऊ सदे उपोज होंदा है विप्रीत, उल्टTE के उऊस दे खिलाफ होवेंगी क्यों लगधा सी क्रिस नो जा है जाहां? सो देखो क्यों लगधा सी Chris feels that Kate will oppose his marriage with Anne Chris केंना Chris नो इस तरह लग रहे है क्योंकि यदी Kate है उस दी मात है ओह मतलब एन नाल उसे दे ब्या करवान दे खिलाफ होएगी क्योंकि यह केट है ओई बिशवाश कर दी सी के यह लेरी है उस दाब डप रहा है कहां दे ओ जांद है ते एक नहीं के दिन बाप से जरूर आवेगा So, केट सेज देट एन शुड वेट फर लेरी ताँ केट सेज दी केट है ओँ के रही है के एन नू लेरी दे खतर वेट करनी कहीं दी एक लेरी दे बाप सांद तक क्यों एन इस लेरी ज़ फियां सी क्योंकि यह लेरी आई ओँ लेरी दी कीसी मंगेतर सी गी सो क्रिस्ट कैन नॉट मैरी अगर्ल हुई अंगेज़ टू हिज ब्रदर इसलियो केंडी है के क्रिस्ट नू एन दे नल भ्यान नहीं कर वोना चाहिंगा क्योंकि यह डी एन है ओस दे प्राल लेरी दी मंगेत रहे सो क्रिस्ट फिल्स देट केट विल नेवर बी रेडी फार दियर वैडिंग अंटिल शी होप्स फर लेरी जरी रिटर्न ता इसलिए केंडा क्रिस्ट की सोच दा है फील कर दा है केडी केट है ओ कदे भी त्यार नहीं होवेगी ओस उनना दी आपस दे विच्च उनना दे व्या के लेखो कौशन नमर सिक्स्ट वाइड ज़ केट बलीव केट आई डी ओ क्यों मतलब विश्वास कर दी सी किसुपर लैरी इसस्टिल अलाइव कैने केट आई डी ओ यहा क्यों बलीव कर दी सी क्यों भी ओस नो विश्वास सी गा केडा लारी है ओ जहुंद है वाई इज गया भी मतलब हो क्यों नहीं मन रही सी केट उसदा की कारण नसी गा आप उसदा कारण दसांगे शुरू कर दिया आल मेंबर्स आफ दा केलर फैमिली एग्री डैट लेरी इस डेट सारे ही केलर फैमिली डेरे मेंबर ने ओ एस चीज देनार सहमत ने इस गल देनार केड़ा ले यह हो मर गया बट केट इस नौट रेड़ी टू अक्सेप्ट दिस पर जड़ी केट है ओ मतलत त्यार नहीं सी एस नूँ अक्सेप्ट करन दे ली यह इस ड़ी केट है क्योंकि उएक मादा दिल हो नहीं बिलकुल चाके भी सामने भी बिश्वास नहीं कर रही कि यहाँ मर गया नो मोर मतलब कि यहाँ जिन्दा नहीं है इस डिफिकल्ट तो कन्वेंस केट लेरी इस डेड एह बहुत ओखा सी गा उसनों कन्वेंस करना के यहाँ लेरी यहाँ मर गया क्योंकि कोई भी डेड बॉडड़ी भी नहीं सी जो यह प्रूफ कर सके के लेरी मर गया वो सिर्फ यही सोच रही सी केट लेरी है वो सिर्फ गवाच्चन दी ही खाव रही है मतलब द्वारा बापस आओगा जल्दी ही केट ड़संट इवन बलीव इन लेरी जडेथ मतलब जड़ी केट है वो इक रीजन उस दा होर भी सी गा के वो बिशवाश नहीं कर रही सी के लेरी यहाँ मर गया की रीजन सी गा हो विकॉज फ्रैंक लुबे सी गा हो उस ने भी केट के लड़नू एक हा सी के ट्वंटी फिफ्थ नुवंबर जड़ा ओहो मतलब लेरी दे लही फेवरेवल डे है भी लेरी दे पक दे विच्च है सो ही कुड़ नौट हैब डाइड ऑन देट डे एसली केंड़ा ओस देनों हो बिल्लकुल नहीं मर सकदा सी मतलब के फ्रैंक लुबे ने भी थोड़ा जाओ दे दमाग दे विचे परता सी गा के उसने उस दी कुंडली देखिया है के लेरी नहीं मर सकदा इस ने भी एक बहुत स्ट्रेंथ दिती केट दे बिशवास हूँ दैट लेरी इस तिल लाइफ के यड़ा लेरी यह हजे भी जोंद है एसली ओह बिशवास नहीं कर रही सी केट के लिए तो एसी गा सिक्सत कौस्ट इस वीडियो दे विचे सिर्फ आपँ छेझे यड़े शॉट कौस्चन ने यही करणके सब्सी Bike कहरों एक बीडियो करके सारी ही विडियो दे विचे परेंड इस शॉट कौस्चन ने इस प्लेय दे ओपा टोटल ही थो नू करवामागी सारे सो फिलार सिर्फ एनने कही तुसी इनना नू चंगार वाइज करना इस दी चंगी तरह तांके अगले आउन वाले कोश्चन ने जड़े ओभी तो नू चंगी तरह समझाजा तो इस वीडियो दे विचे नहीं मिल द तक देव इजाज़त थैंक यू सो मच